तो आज मैं आप लोग को अपना शेविंग रूटीन बताऊं कि मैं कब कब और कौन से प्रोडक्ट यूज़ करके अपना जो बॉड़ी पार्ट है वो शेव करती हूं उससे पहले अपने जो पार पॉड़ी तर्स ले मारशे पहले बटी कहांदे ती राए यह फिर कम्पलीट करें यह वाइश सब बहुआ है यहां पर अभी कि फिर जुख भुर्च कर लेना है इसे आपके जुख जो खुल जाते हैं यहां पर यहां पर मैं पर स्क्रब यूज़ कर रहा है यह थोड़ा हर्बल प्रोड़क्ट है बिल्कुल ही इसमें मतलब वह जो हार्ष पार्टिकल होते हैं वह सब नहीं है बिल्कुल ही स्मूद काइंड ओफ स्क्रब है इसलिए शाइट यहां पर स्क्रब करें पर करेंड बॉड़क्ट गया और जूपन लूपर लुक्वॉम वाटर डाला था जो बाहन तर भी जो दोड़ दो अपने पर निकालने में अबड़ में आपड़ेंग करता है करने के बाद अपने पैडो के नग ठंडे पानी लाज कर लें प्रेजर करने यह दुट संट अरॉच गाम पानी आपने तो आपने पैड़ो हいた ऊश हुआ हम धर आपने अपने पानी पानी से यह बाज strains सब्गाराच। आपको फिल गावगे साव kaç झाल काम, इसे सब्ढ़ेंगे्ट। के बंगे मापन कोवले लगations के सब्सक्रावाच। करें से लोग होते पिल्ग उपे आ चुत साथ है यह भी भीघ़ मेरे ओगेंगे बहुत काले उगेंगे तो ऐसा नहीं है यह बिल्कुल गलत वात है शेविंग इस गूड़ आप उसको शेव कर सकती है जब भी आप चाहें तो ऐसा नहीं है कि आप एक बार रेजर लगा देंगे तो आपके बाल जो है वह बहुत ज़्यादा तेजी से उगेंगे ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है यह फॉल्स वात है उसके बाद शेविंग फॉर्म के बाद मैं इसको सेव कर लूग आपको अप्वर्ड डारेक्शन में करना है ठीक नीचे के तरफ से नहीं करना है क्योंकि जिस तरह के आपका बाल निकलता है आपके बाल से उसके ठीक जो डानवर्ड डारेक्शन में होते हैं आपको अपवर्ड डारेक्शन में सेव करना होता है ठीक अपको अपवर्ड डारेक्शन है आपको अपवर्ड डारेक्शन में इसको सेव करना है ठीक है तो ऐसा नहीं के जिस डारेक्शन में आपके बाल है उससे डारेक्शन में आ चिखाँ और पाने से थंडे पाने से ऊचिए वाश करने के बाद और बहुश करने के बाद जिसको आप फॉलो कर सकते हैं उसके बाद अच्छे तरी की तो वाश करने के बाद इसको सुखे कपड़े में या टावल में पोच ले उसके बाद शेफ करने के बाद आप मॉस्चिराइजर जरूर लगाएं यह बहुत इंपॉर्टन्ट होता है शेफ करके आप छोड़ नहीं सकती हैं इस पर आप यहां पर नारियल का तेल भी लगा सकती है इससे क्या होता है जो आपके फिर से हेर ग्रोथ होते हैं वह बिल्कुल ही सॉफ्ट होते हैं तो आप नारियल का तेल भी हैर रिमोवल के बाद नारियल का तेल भी आप पूरे बोड़ी में लगा सकते हैं यह आपके स्कीन के मुटीन अगर अच्छा लगा हो तो मैं चैनल को सब्सक्राइब